दोस्तों Harrier एक टाटा का बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्रोडक्ट है। बेसिकली आपको सिर्फ डीजल में ही देखने को मिलता है, ये इसका डेफिनेटली एक ड्रॉबैक है, पेट्रोल में भी नहीं देखने को मिलता। मगर इन्होंने अभी Auto Expo में इसका इलेक्ट्रिक वर्जन जो है वो शोकेस किया है। हमें पता ही है Harrier का ईवी वर्जन आने वाला है, मगर हमें देखा नहीं था। ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है। हम फर्स्ट ऑफ ऑल स्टाइलिंग की बात करते हैं तो स्टाइलिंग में फ्रंट से चालू करते हैं तो फ्रंट में आपको ज़्यादा चेंजेस नहीं देखने को मिलने वाले, आपको सिर्फ बम्पर में चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। ग्रिल भी जो है वो थोड़ी सी यूनिक है एंड डेफिनेटली क्लोज्ड है एंड उसके ऊपर आपको इल्यूमिनेटेड टाटा का लोगो देखने को मिलने वाला है और सामने साइड में पीछे की तरफ कैमरा है, मतलब कि 360 डिग्री कैमरा, जो कि आईसी इंजन वाली Harrier में भी आता है। एडास भी इसमें आपको देखने को मिलने वाला है। नीचे की ग्रिल भी जो है वो बहुत ज़्यादा यूनिक डिजाइन करी गई है, मतलब आप बेसिकली डिस्टिंग्विश कर पाओगे कौन सी आईसी वाली Harrier है और कौन सी इलेक्ट्रिक वाली Harrier है। अगर हम साइड से देखते हैं तो साइड में ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं देखने को मिलने वाले हैं। हाँ, मगर अलॉय व्हील्स के पैटर्न में चेंज है। एरोस्पेक अलॉय व्हील्स इसमें देखने को मिलने वाले हैं, जिससे कि इस गाड़ी की एरोडायनेमिक एफिशिएंसी ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि आपने देखा होगा कि इलेक्ट्रिक गाड़ियों में ऐसे ही कुछ क्लोज्ड अलॉय व्हील्स देखने को मिलते हैं, जो कि कंपनी क्लेम करती है कि एफिशिएंसी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ाते हैं। अगर हम रियर से भी बात करते हैं तो रियर में भी कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है, टेल लाइट वगैरह सब कुछ जो है वो सिस्टम वही देखने को मिलने वाला है। इंटीरियर की हमें पिक्स नहीं देखने को मिली है ज़्यादा, मगर at the end of the day इसमें जो है वो ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं देखने को मिलने वाले हैं। अगर मैं बात करता हूँ इंटीरियर में, क्योंकि कलर स्कीम के अलावा जो है वो मुझे नहीं लगता कि कुछ एक्स्ट्रा एड ऑन फीचर्स आपको इसमें कुछ देखने को मिलने वाले हैं। हाँ, इसमें आपको ट्रांसमिशन टनल नहीं देखने को मिलने वाला, क्योंकि ये गाड़ी नॉर्मल Harrier के प्लेटफॉर्म पे बेस्ड नहीं है। ये टाटा का नया एक्टिव ईवी प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है, जिसके ऊपर आपने रिसेंटली ही लॉन्च होती हुई पंच भी देखी होगी। तो इन दोनों गाड़ियों का प्लेटफॉर्म सेम है, तो आप बोलोगे कि भाई वो छोटी गाड़ी इतनी बड़ी गाड़ी। ईवी प्लेटफॉर्म में जो है वो ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है। एक फ्लैट बोर्ड है जिसकी मदद से टाटा जो है वो छोटी सी गाड़ी भी बना सकता है और उसको ही स्ट्रेच करके बड़ी गाड़ी भी बना सकता है। तो इस प्लेटफॉर्म की जो जो एफिशिएंसी है प्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि इस गाड़ी के ऊपर बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ भी जो है वो बना सकते हैं टाटा। मैं सिर्फ इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बात कर रहा हूँ। और इसमें एक ज़्यादा अच्छी चीज़ आने वाली है as compare to the IC Harrier की Harrier में जो है वो आपको फोर व्हील ड्राइव सिस्टम नहीं देखने को मिलता और ऊपर से Harrier फ्रंट व्हील ड्राइव भी है, तो वो एसयूवी एंथुजियास्ट जो लोग हैं वो बोलते हैं कि भाई रियर व्हील ड्राइव एटलीस्ट होना चाहिए, मगर इसमें जो है वो आपको फोर व्हील ड्राइव सिस्टम देखने को मिलने वाला है, मतलब कि इसके चारों पहियों पे जान होने वाली है। इसमें आपको ड्यूअल मोटर सेटअप देखने को मिलने वाला है, आगे एक मोटर पीछे एक मोटर, तो डेफिनेटली इसमें जो है वो आपको मजा आने वाला है फोर व्हील ड्राइव में। अगर हम इसकी क्लेम रेंज की बात करते हैं तो अराउंड 500 किलोमीटर्स की आपको रेंज ये गाड़ी दे देगी ऐसा टाटा का और कुछ रूमर्स और लीक्स का कहना है। तो देखते हैं रियल टाइम जो नंबर्स होते हैं जो क्लेम रेंज से बहुत ज़्यादा दूर होते हैं, ऐसा हमें रिसेंटली भी देखा है हमने बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक गाड़ियों में। तो डेफिनेटली ये भी देखने वाली बहुत ज़्यादा चीज़ हो जाती है कि टाटा जो है वो अपने क्लेम्ड रेट पे कितने खरे उतर पाते हैं। डेफिनेटली ईवी है तो महंगी होगी ही, और ऊपर से टाटा का प्रीमियम प्रोडक्ट भी है तो प्राइस और भी ज़्यादा आगे बढ़ जाती है। तो इसकी प्राइसिंग जो है वो तीस लाख के अराउंड आपको देखने को मिलने वाली है। एक शोरूम की बात कर रहा हूँ मैं, ना कि ऑन रोड की। बट यार डेफिनेटली ये एस्टिमेटेड प्राइसेस है क्योंकि गाड़ी अभी लॉन्च नहीं हुई है। लॉन्च ये गाड़ी इस साल के आखिर में या फिर अप्रैल 2025 में लॉन्च हो सकती है ये गाड़ी। तो आपका क्या ख्याल है इस Tata Harrier EV के बारे में? प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you friends for watching this video.